Dear students, today we will discuss about glass. Glass के बारे में हम पढ़ेंगे आज कि Glass क्या होता है, क्योंकि कुछ इंडस्ट्रियली इंपॉर्टेंट इनऑर्गेनिक मटेरियल्स के अंदर Glass आता है। तो जो हम रोज डे टू डे लाइफ में जो चीज़ें देखते हैं, यूज़ करते हैं, उनका क्या इम्पोर्टेंस है, कैसे वो बनते हैं और किस तरीके से हम उनको क्लासीफाई कर सकते हैं। तो उसमें से एक मटेरियल है जो कि इंडस्ट्रियली इंपॉर्टेंट मटेरियल है इनऑर्गेनिक, वो है Glass. तो उसके बारे में हम इस लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। तो Glass क्या होता है, देखिए एक हमने Glass देखा हुआ है, जनरल Glass जो है वो क्या है, एक ट्रांसपेरेंट मटेरियल है, एमॉर्फस होता है और वो ट्रांसलूसेंट सॉलिड होता है। ट्रांसपेरेंट भी हो सकता है और ट्रांसलूसेंट भी हो सकता है, या वो एमॉर्फस होता है। तो एक सॉलिड मटेरियल है। इसको अगर हम देखें कैसे सिंथेसाइज करते हैं, जनरल मेथड अगर हम देखें तो लिक्विड्स का सॉलिडिफिकेशन करते हैं। सारा जितना भी रॉ मटेरियल होगा उसको लिक्विफाई करेंगे और उस लिक्विफाइड मटेरियल का सॉलिडिफिकेशन, उसको सॉलिड में कन्वर्ट करेंगे। तो सिंपल अगर हम मेथड देखें Glass को बनाने का, तो है कि जो रॉ मटेरियल्स हैं उनको लिक्विड फेज में कन्वर्ट करना है, मिक्स करना है, उसके बाद उनको सॉलिडिफाई कर दें तो क्या बनेगा, Glass का फॉर्मेशन होगा। ये होता क्या है एक्चुअल में, जो Glass है वो क्या है, बहुत सारे सिलिकेट्स का मिक्सचर है। सिलिकेट्स, सिलिकेट्स बहुत इंपॉर्टेंट मटेरियल हैं। इससे पहले आपने कुछ सिलिकेट्स जो है वो, क्योंकि क्ले आपने देखा था इससे पहले, सीमेंट में हमने पढ़ा था। और सिलिकेट अगर हम आमतौर पर देखें तो जो हमारी क्ले है, जो सॉइल होती है, उसमें क्ले होती है, तो वहां पर क्या होते हैं, सिलिकेट्स मिलते हैं। और सिलिकेट्स बहुत इंपॉर्टेंट मटेरियल है, आप देख रहे हैं, जो बहुत मजबूती प्रदान करता है कई सारे इनऑर्गेनिक मटेरियल्स को, जैसे आपने देखा सीमेंट को। ऐसे ही ये जो सिलिकेट्स हैं ये Glass को भी स्ट्रेंथन करते हैं। और Glass जो है बनता ही किसका है, सिलिकेट्स का बना हुआ होता है। डिफरेंट टाइप के सिलिकेट्स होंगे। कोई स्पेसिफिक मेल्टिंग पॉइंट नहीं होता है Glass का। Glass को गर्म करते जाइए, गर्म करते जाइए, गर्म करते जाइए, तो ये क्या होगा, सॉफ्ट हो जाएगा। और कोई उसका ऐसा मेल्टिंग पॉइंट शार्प नहीं दिखाई देगा कि ये पर्टिकुलर मेल्टिंग पॉइंट है, यहां पर ये गल जाएगा। ऐसा कोई शार्प मेल्टिंग पॉइंट नहीं होगा। हीट करने पर क्या होगा, on heating gradual softener soften हो जाएगा and can be used for preparation of many kind of article. Actually इसको अगर हम गर्म करेंगे तो ये मेल्ट हो जाएगा, और मेल्ट, मेल्ट मतलब सॉफ्ट होगा, मेल्ट नहीं होगा, ये सॉफ्टन हो जाएगा। और उस सॉफ्टन मटेरियल से फिर हम कोई भी तरीके का आर्टिकल बना सकते हैं। ये एक्सपेरिमेंट आपने ऑलरेडी लैब में भी किया हुआ है, जैसे आपने कोई कैपिलरी ट्यूब को कई बार मेल्टिंग पॉइंट निकालने के लिए क्लोज भी किया होगा। तो आपने देखा है कि जैसे हम किसी कांच को गर्म करेंगे, कांच के बने हुए एपरेटस को गर्म करेंगे तो उसको हम मोल्ड कर सकते हैं, किसी भी तरीके से हम उसको मोड़ सकते हैं, क्योंकि उसका मेल्टिंग, अगर उसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम होता है या बहुत शार्पन होता है तो वो गल जाता, लेकिन वो गलता नहीं, वो सॉफ्टन हो जाता है। उसको हम क्या कर सकते हैं, उसको हम फिर मोल्ड कर सकते हैं। जैसे हम टेस्ट ट्यूब जो है वो अपने लैब में ही उसको मोड़ सकते हैं, जैसा चाहे वैसा शेप दे सकते हैं। तो ये सॉफ्टन होते हैं, एक पर्टिकुलर टेम्परेचर रेंज पर सॉफ्टन होंगे, मेल्टिंग पॉइंट इनका शार्प नहीं होगा। अगर हम इनका जनरल फॉर्मूला देखें तो देखिए क्या है इसमें, या तो इसमें सोडियम ऑक्साइड होता है और या इसमें पोटेशियम ऑक्साइड होता है। तो ये तो हो गए एल्कली मेटल्स के ऑक्साइड, सोडियम या पोटेशियम का ऑक्साइड। साथ में इसके होगा Y M O. M O means M जो है वो एल्कलाइन अर्थ मेटल या फिर कोई ऐसा मेटल है जिसकी वैलेंसी क्या होती है, दो। इनकी वैलेंसी कितनी है, एक, एल्कली मेटल्स। और ये जो मेटल है एमओ, ये हो सकता है ट्रांजिशन मेटल और एल्कलाइन अर्थ मेटल जिसकी वैलेंसी कितनी होगी, दो, और सिक्स क्या होंगे, एस आई ओ टू। तो ये जनरल फॉर्मूला है X N A two O और X K two O, Y M O and six S I O two. So this is the general formula of this glass. अब अगर हम रॉ मटेरियल्स देखें, कौन कौन से रॉ मटेरियल्स हैं जो जिनकी हेल्प से हम Glass को सिंथेसाइज कर सकते हैं या Manufacture कर सकते हैं, वो कौन से रॉ मटेरियल्स हैं। रॉ मटेरियल अगर हम मेन रॉ मटेरियल्स देखें तो देखिए सबसे पहला जो रॉ मटेरियल है वो है सिलिका। सिलिका कहाँ से मिल जाएगा हमें? सैंड से। मैंने आपसे कहा कि जो सिलिका है वो कहाँ मिलता है? सॉइल में बहुत मात्रा में ये प्रेजेंट रहता है। तो अगर हम सैंड का यूज करें तो वहां से हमें क्या मिलेगी? सिलिका। दूसरा जो मटेरियल है रॉ मटेरियल वो है एल्कली मेटल कंपाउंड। क्योंकि क्या चाहिए देखिए, एल्कली मेटल होना बहुत जरूरी है, या तो सोडियम होगा या पोटेशियम होगा। इसलिए ये कहाँ से आएगा? इसको जनरेट करने के लिए एक हमें कंपाउंड चाहिए एल्कली मेटल का, वो क्या हो सकता है? कार्बोनेट हो सकते हैं, सल्फेट हो सकते हैं, नाइट्रेट हो सकते हैं। तो सोडियम कार्बोनेट हो सकता है, सोडियम सल्फेट, या अगर सोडियम नाइट्रेट हम यूज करेंगे तो ये वाला फॉर्मूले वाला जो Glass है वो फॉर्म होगा क्योंकि उसमें सोडियम होगा। फिर हम पोटेशियम के सॉल्ट भी यूज कर सकते हैं एज एन एल्कली कंपाउंड। अब दूसरा हमें क्या चाहिए? एल्कलाइन अर्थ मेटल कहाँ से मिलेगा हमें? ये जो एम ओ है इसके लिए या तो एल्कलाइन अर्थ मेटल होना जरूरी है या फिर हमारे पास हैवी मेटल के ऑक्साइड्स होने जरूरी है। ठीक है, ये कहाँ से जनरेट होगा? ये जनरेट होगा एल्कलाइन अर्थ मेटल से। जैसे एल्कलाइन अर्थ मेटल के ऑक्साइड हो सकते हैं, कार्बोनेट्स हो सकते हैं, B A C O three, C A O, C A C O three. फिर आप देखेंगे जो हैवी मेटल ऑक्साइड्स हैं वो हो सकते हैं, क्योंकि जिनकी दो वैलेंसी है वो भी यहाँ पर हो सकते हैं, तो वो ऑक्साइड्स हो सकते हैं Z N O, P B O और P B O three. Actual में ये तो सब में होगा, या तो Na का होगा या फिर के का ये ऑक्साइड होगा। ये जो ऑक्साइड है ये हैवी मेटल का भी हो सकता है और एल्कलाइन अर्थ मेटल का भी हो सकता है और इन दोनों का भी हो सकता है। तो डिपेंड करेगा कैसा हमें Glass मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हैवी मेटल का ऑक्साइड हो सकता है या एल्कलाइन अर्थ मेटल का ऑक्साइड हो सकता है या कार्बोनेट हो सकता, उसकी वजह से ऑक्साइड बनेगा, या फिर दोनों हो सकते हैं, ठीक है। फिर हमको जो SiO2 है वो कहाँ से मिल रहा है? सैंड से मिल रहा है। सिलिका कहाँ से मिल रहा है? सैंड से मिल रहा है। अब इन तीनों के अलावा भी कुछ और Composition हो सकता है, ठीक है। तो ये कुछ और भी हो सकता है, जैसे यहाँ पर हमने दिखाया है कैल्शियम फॉस्फेट। कैल्शियम फॉस्फेट जो है वो इस तरीके के Glass में हम यूज करेंगे जहाँ पर वो Glass का नाम क्या होगा, ओपेलिसेंट। जैसे आप ओपेल जो एक क्रिस्टल होता है, एक धातु होती है जिसकी अंग, जो एक जैम होता है, जैम स्टोन है, तो जिस तरीके का वो होता है उस तरीके का अगर हमें मटेरियल बनाना है तो फिर हमें कैल्शियम फॉस्फेट ऐड करना पड़ेगा। तो ये डिफरेंट टाइप के रॉ मटेरियल्स है वो डिफरेंट टाइप के Glass मटेरियल्स में यूज होंगे। इसमें जो सिलिका है वो सब में यूज होगा, एल्कली मेटल कंपाउंड सब में यूज होगा और एल्कलाइन अर्थ मेटल कंपाउंड या हैवी मेटल ऑक्साइड ये सब में यूज होंगे। अब कुछ कुछ जो कंपाउंड हैं वो सब में यूज नहीं होंगे, जैसा हमें Glass चाहिए वैसे प्रॉपर्टी के लिए हमें वो रॉ मटेरियल ऐड करना होगा, ठीक है। ये जो मटेरियल है ये क्या करते हैं, ये रिफ्रैक्टिंग पावर को बढ़ाते हैं। ये भी आप देखेंगे Glass की प्रॉपर्टी में। तो स्पेशली हैवी मेटल के ऑक्साइड्स और एल्कलाइन अर्थ मेटल के जो, जो मेटल्स हैं वो क्या करते हैं, रिफ्रैक्टिंग पावर को बढ़ाते हैं। अब जो और जो मटेरियल हम मिला सकते हैं उसमें जो फ्लक्स की तरह ऐड करते हैं वो है बोरेक्स। बोरेक्स को ड्यूरेबिलिटी ऑफ Glass को इंक्रीज करने के लिए हम फ्लक्स का यूज करते हैं और उसका एग्जाम्पल है बोरेक्स। और हम क्या यूज कर सकते हैं, जो मटेरियल है, जो रॉ मटेरियल है वो एल्यूमिना हो सकता है, कहीं पर हम इसको यूज कर सकते हैं। वो डिपेंड करेगा किस तरीके का Glass है। जब आप टाइप्स ऑफ ग्लासेस पढ़ेंगे तो वहाँ पर आप देखेंगे अलग-अलग तरीके का Composition होगा हर Glass का। तो वहाँ पर आप देखेंगे कि कहीं पर, अ, एल्यूमिना मिलाने की जरूरत पड़ेगी, कहीं पर कलरिंग एजेंट मिलाने की जरूरत पड़ेगी, तो अकॉर्डिंगली ये रॉ मटेरियल्स ऐड किए जाएँगे। एल्यूमिना क्या क्या काम है, resistance from sudden changes in temperature. तो एल्यूमिना क्या करेगा, ये टेम्परेचर चेंजेस को रेजिस्ट के अगेंस्ट रेजिस्ट करता है ग्लासेस को। फिर आप देखेंगे कुछ कलरिंग मटेरियल्स हैं। कलरिंग मटेरियल्स जनरली क्या होते हैं, मेटेलिक ऑक्साइड्स होते हैं। ये कलरिंग मटेरियल ऐड किए जाएँगे Glass में अगर कलर्ड Glass चाहिए। अगर कलर्ड Glass की जरूरत नहीं है तो हमें जरूरत नहीं है इन कलरिंग मटेरियल्स की, लेकिन अगर कलरिंग मटीरियल हमें कलर्ड Glass चाहिए तो फिर हमें क्या मिलाना पड़ेगा, कलरिंग मटेरियल्स ऐड करने होंगे।
फिर कहीं पर हमें क्या हो सकता है, अगर कुछ इम्प्योरिटीज हों तो इम्प्योरिटीज हो सकती हैं, जैसे आयरन ऑक्साइड की इम्प्योरिटी अगर है Glass में FeO या Fe3O4 की, तो फिर हमें उन उन जो इम्प्योरिटीज हैं उनको ऑक्सीडाइज करना होगा। उनको ऑक्सीडाइज करने के लिए हम क्या मिलाते हैं, ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स मिला सकते हैं, manganese oxide and potassium nitrate. तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह एक्ट करते हैं। अगर कहीं पर इम्प्योरिटी है तो हम we can add these oxidising agents. फिर है स्क्रैप ग्लासेस, जो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है रॉ मटेरियल का और जो हमेशा मिलाना होगा, क्योंकि ये क्या है, पीसेस ऑफ ब्रोकन Glass है। एक्चुअली पुराना मटेरियल है, अगर कुछ पीसेस ऑफ ब्रोकन Glass हैं तो उनको हम हर, हर Glass के मैन्युफैक्चरिंग में यूज करेंगे। बीड्स कहते हैं जिन्हें, तो इन्हें हम यूज करेंगे हर Glass की प्रिपरेशन में। तो आपने देखा इस तरीके से काफी रॉ मटेरियल्स हैं। मेन जो रॉ मटेरियल है वो है सैंड, ठीक है। फिर है alkali metals and alkaline earth metals and heavy metals के ऑक्साइड्स, और जो एक इंपॉर्टेंट थिंग है that is borax. बाकी जो मटेरियल है और स्क्रैप Glass, बाकी जो मटेरियल है that will be added according to the requirement of glass. किस तरीके का Glass चाहिए उस तरीके के हिसाब से ही फिर क्या होता है, बाकी जो, जो रॉ मटेरियल्स हैं वो हम ऐड करेंगे ड्यूरिंग मैन्युफैक्चरिंग ऑफ सिरेमिक्स। अब देखिए अगर हम मैन्युफैक्चरिंग ऑफ Glass देखें, अगर मैन्युफैक्चरिंग ऑफ Glass देखें तो Glass के मैन्युफैक्चरिंग की ये प्रोसेस है कुछ। Glass की मैन्युफैक्चरिंग कैसे कर सकते हैं हम, ये स्टेप्स हैं। नंबर वन, फ्यूजन करेंगे, सारे जितने रॉ मटेरियल्स हैं उनको ऐड करेंगे और उनको ऐड करने के बाद उसको गर्म करेंगे। गर्म करना मतलब उनको मिक्स करना, मिक्स करेंगे वो मेल्ट हो जाएँगे। मेल्ट होने के बाद हम उनको क्या करेंगे, शेपिंग, कैसा टाइप का हमें Glass मटेरियल चाहिए उसकी शेप देंगे कि हमें बोतल बनानी है या हमें फ्लास्क बनाना है या हमें टेस्ट ट्यूब बनानी है या हमें गिलास बनाना है, क्या चीज हमें बनानी है। तो जब हम फ्यूजन कर देंगे, उसको मेल्ट कर देंगे, उसके बाद हम उसको शेप देंगे। शेप देने के बाद हमें उसे ठंडा करना है ताकि वो हार्ड में कन्वर्ट हो जाए। तो यहाँ पर जो ठंडा करने की जो प्रोसेस है इसको कहते हैं एनीलिंग। और एनीलिंग करने के बाद फाइनली हीटिंग के बाद जो हमें प्रोडक्ट मिलेगा वो मिलेगा, वो हमें मिलेगा फिनिशिंग प्रोडक्ट, जिसको मार्केट में हम फिर ला सकते हैं फॉर मार्केटिंग पर्पज। तो सबसे जो, जो, जो स्टेप है, first step is fusion. Fusion का मतलब जो भी कंपोनेंट है उनको मिक्स करिए, हीट करिए और उससे एक मेल्टेड आपको मटेरियल मिलेगा। वो मटेरियल फिर उसको शेप देंगे। शेप देने के बाद उसको ड्राई करना है actually, that matter, that matter is annealing and then finishing. Finishing can be done, you can see that can be done with the help of cutting. Cutting कर सकते हैं हम, जैसा हमें शेप चाहिए उसको, उसको स्मूथ बनाने के लिए। तो फिनिशिंग के बाद product can go to the market.
Now the manufacture of glass in detail. Okay, तो हम सिंपल सा एक जो मेथड यहाँ पर बता रहे हैं, ये ऑर्डिनरी Glass है, ऑर्डिनरी Glass जिसका Composition होगा Na2O, CaO, 6SiO2, जिसमें सोडियम का ऑक्साइड है, कैल्शियम ऑक्साइड है एंड 6SiO2 है। तो उसको हम कैसे Manufacture करेंगे, ऑर्डिनरी Glass को Manufacture करने के methods. So these are the methods, the steps for manufacturing ordinary glass. तो ऑर्डिनरी Glass को, अ, जो बनाने के लिए सबसे पहला जो स्टेप मैंने आपको बताया था वो है फ्यूजन। फ्यूजन में क्या करना है, जो, जो सोडियम कार्बोनेट है और कैल्शियम कार्बोनेट, ये एल्कली मेटल का कार्बोनेट है, ये, ये क्या देगा, ये हमें क्या देने वाला है Na2O, ये क्या देगा CaO। तो ये जो हमारे, अ, मटेरियल्स हैं, इन मटेरियल्स को हम क्या करेंगे, पहले इनको पहले ग्राउंड करना है, फाइनली पाउडर, ठीक है, फाइन पाउडर जो मटेरियल है उसको सैंड के साथ ट्रीट करना है, सैंड के साथ ट्रीट करना है, साथ में क्या मिलाना है, स्क्रैप ग्लासेस मिलाने हैं, कुछ टूटे हुए Glass के टुकड़े मिला देने हैं और एक फर्नेस में एक इसको यूज करेंगे जिसमें कि producer gas will act as a, uh, heating, uh, source. Okay, producer gas जो है एक हीटिंग सोर्स होगी। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो रॉ मटेरियल है उस रॉ मटेरियल की रिएक्शन कर दी, यानी हमने तीन रॉ, दो रॉ मटेरियल लिए, Na2CO3 and CaCO3, उसमें सैंड मिला दिया, उसमें स्क्रैप Glass के पीसेस मिला दिए, हीट किया, हीट करने से क्या मिला, देखिए CO2 evolve होगी और ये क्या बन जाएँगे, silicates, sodium silicate and calcium silicate. अब शुरू में क्या होगा, ये जो कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगी, इसके निकलने से क्या होगी, उसमें फ्रॉथिंग होगी, कुछ झाग सा दिखाई देगा शुरुआत में जब तक कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगी। हीट करते रहिए, हीट करते रहिए, हीट करते रहिए। आफ्टर सम टाइम जब फ्रॉथिंग खत्म हो जाएगी, जब सारी की सारी कार्बन डाइऑक्साइड इवॉल्व हो जाएगी, विस्कस क्लियर मास ऑब्टेन्ड। अब क्या होगा, आपको एक गाढ़ा सा एक, एक, अ, मास मिलेगा जो फ्यूज्ड मास, मास है, उसमें क्या है, सोडियम सिलिकेट है और कैल्शियम सिलिकेट है। ओके, अब ये हमें जो मास मिल गया है यही एक्चुअल में Glass बनाने के लिए हेल्पफुल है, यही वो मटेरियल है जिससे Glass बनाएँगे। अब Glass अगर कैसा चाहिए, कलर्ड चाहिए, अगर कलर्ड Glass चाहिए तो कलरिंग एजेंट मिलाएँगे और मिलाने के बाद फिर से क्या करेंगे, उसको हीट करेंगे और होमोजिनाइज करेंगे, उसको मिक्स कर देंगे हीटिंग के बाद, जिससे कि वो अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए कलर। तो क्या मिला जाए, मिल जाएगा हमें कलर्ड Glass. तो अब हमें फ्यूजन की प्रोसेस से क्या मिल गया है, एक, एक melted mass, viscous clear mass मिला। चाहे तो कलर्ड बनाइए चाहे तो मत बनाइए। तो यहाँ पर से जो विस्कस मास मिला है उस विस्कस मास को शेप देना है, शेप देना है तो fused mass is Poured in different molds to produce different articles. अब क्या करेंगे, जो हमारे पास डिफरेंट सांचे होंगे, मोल्ड्स होंगे, जैसे हमें गिलास बनाना है, हमें टेस्ट ट्यूब बनानी है, हमें बीकर बनाना है, तो डिफरेंट मोल्ड्स में वो जो Glass का जो क्लियर मास है उस मास को पोर करेंगे किसमें, मोल्ड्स में, और उसको अलाउ टू कूल स्लोली, और इसको क्या करेंगे, धीरे धीरे ठंडा करना है। अब जो धीरे धीरे ठंडा करना है उस प्रोसेस को क्या कहते हैं, एनीलिंग की प्रोसेस। ठीक है, so third process in the manufacture of glass is annealing process. अब एनीलिंग प्रोसेस क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है कूलिंग। इसको हम कह सकते हैं तो कूलिंग ऑफ आर्टिकल्स, या हम कह सकते हैं heat treatment. Annealing is a heat treatment process और cooling of article slowly to reduce the internal stress which can cause breakage. Actually क्या है कि जब हम Glass को अगर एकदम से क्या करेंगे, एकदम से ठंडा करेंगे तो उसके ब्रेकेज होने की संभावना है, क्योंकि उसके अंदर इंटरनल स्ट्रेस बढ़ेगा। तो क्या करते हैं, जो आर्टिकल हमारा आया है उस आर्टिकल को धीरे धीरे ठंडा करते हैं। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, एनीलिंग कहते हैं, जिससे कि Glass में इंटरनल स्ट्रेस ना हो और ब्रेकेज की दिक्कत ना आए। तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, एनीलिंग की प्रोसेस कहते हैं। So glass is cooled in a controlled manner maintaining temperature gradient. Actually क्या होगा, जो Glass है उसको ठंडा करेंगे कंट्रोल्ड कंडीशन में और टेम्परेचर ग्रेडियंट क्या होगा, मेंटेन्ड रहेगा ड्यूरिंग कूलिंग प्रोसेस। एनीलिंग की प्रोसेस का काम क्या है, देखिए, annealing allows the cooling of outside and inside the glassware at the same rate. Annealing क्या करेगा, जो ग्लासवेयर के अंदर है और ग्लासवेयर के बाहर की जो कूलिंग की प्रोसेस है उसको सेम रेट से करेगा, जिससे कि क्या हो, स्लो कूलिंग हो, और slow cooling results in unstressed and well annealed glass article. Slow cooling से क्या होगा कि अनस्ट्रेस्ड Glass मिलेगा, उसके अंदर स्ट्रेस नहीं होगा, उसकी वजह से फिर गुड क्वालिटी का एनील्ड Glass आर्टिकल मिलेगा। ये क्या करता है, generally it also prevents breakage. तो ये क्या करता है, ब्रेकेज होने से रोकता है। ठीक है, तो ये इसका स्पेशल काम है एनीलिंग प्रोसेस का, ब्रेकेज को रोकना। ठीक है, और अनस्ट्रेसिंग लाना, स्ट्रेसिंग को कम करना मटेरियल के अंदर।
एनीलिंग कहाँ पर की जाती है? Annealing is done in the special tunnel like furnace, जिनको लहर कहते हैं। It has difficult different heating zones. Actually जो ये फर्नेस होगी टनल लाइक होगी, गुफा की तरह, और वहाँ पर क्या होगा, जो टनल होती है लंबी लंबी, उस टनल में क्या होगा, डिफरेंट हीटिंग जोन्स होंगे। और क्या होगा, एक एंड पे तो बहुत गर्म होगा वो टनल, और सेकंड एंड पर क्या होगा, वो कोल्ड होगा, और बीच में क्या होंगे, टेम्परेचर ग्रेडियंट होंगे। तो इससे क्या होगा, आर्टिकल will cool gradually. इससे क्या होगा, आर्टिकल ग्रेजुअली कूल होगा, स्लोली स्लोली कूल होगा, और उसका जो स्ट्रेस है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। इसे एनीलिंग की प्रोसेस कहते हैं। और एनीलिंग की प्रोसेस हेल्पफुल है in releasing the stress inside the glass, okay, and also it can gradually cool the object. Object को कैसे करेगा, ग्रेजुअली कूल करेगा। एनीलिंग की जो प्रोसेस होगी उसको कुछ दिन होते हैं, कल लगते हैं कंप्लीट होने में, और उसके बाद जब एनीलिंग हो जाएगी फिर क्या होगी, फिनिशिंग ऑफ the material. जो आर्टिकल होगी उसकी फिनिशिंग, मतलब फिनिशिंग टच कहते हैं हम, उसका जो बाहर से दिखने का जो टच है उसको हमने परफेक्ट बनाना है। For finishing of the product, cutting, polishing, grinding etcetera processes are done. तो फिनिशिंग के लिए क्या कर सकते हैं, पॉलिश कर सकते हैं उसको, कटिंग कर सकते हैं उसकी, ग्राइंडिंग कर सकते हैं। तो फिनिशिंग प्रोडक्ट की होगी। So this is the final step for the manufacture of glass. तो ये Manufacture ऑफ Glass के लिए लास्ट स्टेप है फिनिशिंग। इस फिनिशिंग के बाद जो है वो जो प्रोडक्ट है वो कहाँ आ सकता है, मार्केट में आ सकता है। अब हम देखेंगे, हमने जब मैन्युफैक्चरिंग पढ़ ली, Glass कैसे बनता है, तो Glass वो सिंपल ऑर्डिनरी Glass को पढ़, बनाने का मेथड हमने देखा। अब हमें जैसी उसमें चेंजेस चाहिए हम उस तरीके के चेंजेस करके फ्यूजन मटेरियल में कुछ और एडिशन कर सकते हैं। अब हम देखें टाइप्स ऑफ ग्लासेस। ग्लासेस के टाइप क्या होते हैं। सो ग्लासेस के टाइप जो हैं on the basis of its composition, उसके Composition के आधार पर उसका क्लासिफिकेशन किया गया है और उसके Composition के बेसिस पर ही उसकी प्रॉपर्टी क्या होती है, चेंज हो जाती है। तो उस चेंज प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग ही हम उसको यूज करते हैं। तो जनरली, अ, मैं आपको, अ, लगभग, अ, टेन ग्लासेस के बारे में बताऊँगी कि टेन तरीके के Glass होते हैं। उसके अलावा भी बहुत तरीके के Glass होते हैं, वो डिपेंड करेगा कि, अ, कैसा उसका यूज है। तो हम I will discuss about the ten types of glasses. Okay, जो, जो पहला जो Glass है वो है देखिए सोडा लाइम Glass. इस सोडा लाइम Glass को सोडा Glass भी कह सकते हैं, सॉफ्ट Glass, क्योंकि इसमें क्या है सोडियम, तो इसको हम क्या कह सकते हैं, सॉफ्ट Glass भी कह सकते हैं। सिंपल विंडो Glass है, जो विंडो में जो ग्लासेस सिंपल लगती हैं वो कह सकते हैं, या फिर हम इसको ऑर्डिनरी Glass भी कह सकते हैं।
इसका जो Composition है, सिंपल Composition है Na2O CaO 6 SiO2। तो क्योंकि इसमें सोडियम का ऑक्साइड है इसलिए ये क्या है, सोडा Glass है। क्योंकि इसमें सोडियम है इसलिए कैसा है, सॉफ्ट Glass है। ठीक है, अब ये Glass को अगर देखेंगे सबसे सस्ता Glass है जो कि जिसके Manufacture हमने किया था, ऑर्डिनरी Glass इसे कहते हैं। इजीली फ्यूजेबल इसका मटेरियल है, आसानी से फ्यूज हो सकता है सारे मटेरियल्स, इसके रॉ मटेरियल्स। ये जो है पानी या केमिकल्स के साथ आसानी से रिएक्शन नहीं करता है, स्लोली रिएक्ट करता है, और इसलिए इसको किसमें यूज करते हैं, it is use for making test tubes, bottles, laboratory apparatus, window glass. तो ये सोडिया, सोडा लाइम जो Glass है वो इंपॉर्टेंस क्या है उसकी कि वो सिंपल Glass है, ऑर्डिनरी Glass, तो उसको विंडो Glass भी कहते हैं। तो इसको विंडो Glass बनाने के लिए यूज कर सकते हैं और बॉटल्स बनाने के लिए यूज किया जाता है। दूसरे टाइप का Glass देखेंगे, पोटाश Glass. ठीक है, इसको हम पोटाश Glass कहते हैं क्योंकि इसमें क्या है Na2CO3 को थोड़ा सा, जो Na2CO3 उसको रिप्लेस कर देंगे K2CO3 से। एल्कली जो मेटल जो कंपाउंड है वो यूज किया जाता है K2CO3 in, in place of Na2CO3। यहाँ पर Na2CO3 को यूज करते हैं, यहाँ पर K2CO3 को यूज करते हैं। फिर ये जो पोटाश लाइम, इसको हम पोटाश लाइम Glass भी कहते हैं या हार्ड Glass कहते हैं। पोटाश लाइम क्योंकि इसमें क्या है, पोटेशियम है, हार्ड है क्योंकि ये इसमें पोटेशियम है, तो इसलिए इसका जनरल फॉर्मूला हो गया K two O C A O six S I O two. ये फ्यूज करता है जनरली हाई टेम्परेचर पर और ये कंबशन ट्यूब्स बनाने के लिए यूज किया जाता है। तो पोटास जो Glass है उसके Composition में अगर हम खासियत देखेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे sodium carbonate is replaced by potassium carbonate. बाकी जो उसका Composition है वो बिल्कुल सोडा लाइम Glass की तरह है। तीसरे तरीके का जो Glass है वह है फ्लिंट Glass, और फ्लिंट Glass बड़ा स्पेशल Glass है, इसको हम पोटाश लेड Glass भी कहते हैं। यहाँ पर क्या होगा, जो कैल्शियम कार्बोनेट है उसको रिप्लेस किया लेड कार्बोनेट से या लेड ऑक्साइड से, और जो सोडियम कार्बोनेट है उसको रिप्लेस किया है के टू सी ओ थ्री से। तो आप देख सकते हैं कि ये दोनों रिप्लेस कर दिए गए हैं, C A C O three and N A two C O three. तो इस, ये क्या बन गया, पोटाश लेड Glass, क्योंकि इसमें पोटेशियम है और लेड है, और इसको फ्लिंट Glass भी कहते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर जो परसेंटेज है Composition इसका लगभग इस तरीके का होता है कि इसमें S I O two forty five percent, lead oxide forty four percent, N A two O four percent, K two O four percent and C A O लगभग तीन परसेंट। तो इसको हम पोटाश लेड Glass कह रहे हैं क्योंकि इसमें पोटेशियम भी और लेड भी है। ठीक है, तो आप देख रहे हैं केवल Composition चेंज कर देने से Glass की प्रॉपर्टी चेंज हो जाएँगी। ये इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हाई होता है, ये लस्चर शो करता है, ट्रांसपेरेंट होता है, और ये electric bulbs and lenses of microscopes, कैमरा, प्रिज्म, इनके लेंसेज बनाने के लिए यूज किया जाता है। तो ये फ्लिंट Glass है। फ्लिंट Glass को हम पोटास लेड Glass भी कहते हैं। और ये जो फ्लिंट Glass है उसको यूज किया जाता है आर्टिफिशियल जेम्स बनाने के लिए यूज किया जाता है। आर्टिफिशियल जेम्स मतलब जेम स्टोन बनाने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। और प्रिज्म और लेंसेज इलेक्ट्रिक बल्ब बनाने के लिए भी उसको यूज करते हैं। तो फ्लिंट Glass का यूज क्या है, आर्टिफिशियल जेम्स बनाने के लिए स्पेशली इसको यूज किया जाता है। तो जेम स्टोन्स होते हैं उसके लिए। चौथे तरीका का Glass जो हम पढ़ रहे हैं वो है क्राउन Glass. क्राउन Glass, तो क्राउन इसका नाम है। ये एक्चुअली स्लाइटली कॉन्वेक्स होता है और इसमें सिलिका को पोटेशियम, अ, this, uh, phosphorus pentaoxide से रिप्लेस कर देते हैं। किससे रिप्लेस करेंगे? जो सिलिका है उसको फ-, प-, पोटेशियम, अ, this, uh, phosphorus pentaoxide से रिप्लेस कर देते हैं। और इसको किसमें यूज करते हैं? Generally special articles like eye glasses में इसका यूज होता है। तो इसको क्राउन Glass, क्राउन Glass का मतलब ही आप समझ जाइए फास्फोरस का ऑक्साइड है, सिलिका का ऑक्साइड, सिलिका नहीं है इसमें, क्या है, फास्फोरस ऑक्साइड। फिर नेक्स्ट टाइप का जो Glass है, बड़ा इंपॉर्टेंट Glass का टाइप है, और वो है पाइरेक्स Glass, जिसको हम बोरोसिलिकेट Glass भी कहते हैं। और जो लेबोरेटरी में और जो, अ, टेम्परेचर रेजिस्टेंस जहाँ पर चाहिए वहाँ पर इन ग्लासेस का एपरेटस का यूज करते हैं। ये पाइरेक्स Glass जिसे मैंने कहा आपसे, इसको बोरोसिलिकेट भी कहते हैं Glass. और ये क्या करता है, जो कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन है उसको लो कर देता है। लो क्यों करता है? स्पेशलिटी है पाइरेक्स Glass की, इसमें क्या होते हैं, small amount of boron and aluminium oxides होते हैं। बोरोन आ गया, ये क्या हो गया, बोरोसिलिकेट। तो इसमें बोरोन होगा और एल्यूमिनियम के ऑक्साइड्स होंगे। So it can bear sudden changes in temperature. इसीलिए हम जो हीटिंग जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, हम कभी भी अगर हम सिंपल Glass के एपरेटस को गर्म करेंगे, आपने टेस्ट ट्यूब गर्म करी होंगी तो जो सिंपल Glass होगा, ऑर्डिनरी Glass, वो जैसे ही आप उसको गर्म करेंगे तो वो आपने देखा होगा क्रैक्स उसमें पड़ जाते हैं या टूट जाती हैं। लेकिन अगर हमें बोरोसिलिकेट की अगर हम, अ, बीकर हों या हमारे पास फ्लास्क हों, तो अगर हम उनको हीट करें तो वो ब्रेक नहीं होते हायर टेम्परेचर पर या लगातार हीट करने से। क्यों? क्योंकि उसमें एक तो बोरोन और एल्यूमिनियम ऑक्साइड होता है, लो कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन होता है उनका, ठीक है। गर्म करिए कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Can bear sudden changes in the temperature. दूसरा ये क्या बियर कर सकते हैं, sudden change in temperature bear कर सकते हैं। ये इसका Composition है। एस आई ओ टू जो है वो कितना है, eighty percent S I O two. And इसमें सोडियम ऑक्साइड है, कैल्शियम ऑक्साइड है, पोटेशियम ऑक्साइड है और बोरोन का ऑक्साइड है, एल्यूमिना है। तो ये सारे ऑक्साइड मिलकर एक जो इम्पोर्टेंट जो आर्टिक जो ऑब्जेक्ट जो Glass बनाते हैं वो है पाइरेक्स और बोरोसिलिकेट Glass.
इसीलिए जो, जो बोरोसिलिकेट ग्लासेस हैं वो यूज किए जाते हैं for making laboratory glasswares. Heating जो हमें जरूरत है, हाई हीट अगर हमें देनी है तो बीकर्स हैं, फ्लास्क हैं, टेस्ट ट्यूब्स हैं, तो ये बनाने के लिए हम बोरोसिलिकेट के Glass को यूज करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट Glass का टाइप है ये। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट टाइप है Glass का वो है जैना Glass. जैना Glass जो है वो कैसे बनता है? जब ऑर्डिनरी Glass में से एल्यूमिनिया के कंटेंट को तो इंक्रीज कर देंगे और एल्कली मेटल कंटेंट को डिक्रीज कर देंगे, तब क्या बनेगा? जैना Glass बनेगा। दूसरा जो SiO2 है उसको पार्शियली रिप्लेस करेंगे जिंक के ऑक्साइड से और बेरियम के ऑक्साइड से। तो ये किसका मिक्सचर है? जैना Glass, B A O, Z N O, A, B two O three, A L two O three, S I O two. तो थोड़ा सा जो SiO2 होगा वो किससे रिप्लेस करेंगे हम? जिंक ऑक्साइड से और बेरियम ऑक्साइड से। तो क्या बनेगा? जैना Glass. और जो जैना Glass है generally it is stronger than ordinary glass. Ordinary glass से जो स्ट्रॉन्गर इसकी जो टेंडेंसी आ गई वो क्यों आ गई? बेरियम और जिंक के प्रेजेंट होने की वजह से ये क्या हो गया? स्ट्रॉन्गर हो जाता है। और it is used to form chemical containers and equipments. तो जेना Glass जो है उसमें की जो इंपॉर्टेंस है वो है बेरियम की प्रेजेंस एंड जिंक की प्रेजेंस। और अगर हम सातवीं कैटेगरी देखें इसकी Glass की तो वो है क्रुक्स Glass. क्रुक्स Glass की भी स्पेशलिटी है, देखिए इसमें क्या होता है, मेनली इसमें क्या होगा, देखिए सिलिकेट्स होंगे इसमें, बाकी सब होगा इसमें, लेकिन इसमें एक्स्ट्रा क्या होगा, CeO2, जिसकी वजह से स्पेसिफिक इसका काम होगा। CeO2 की वजह से it can easily absorb UV rays, ठीक है। तो ये कहां पर यूज होंगे? आई ग्लासेस एंड लेंसेज में, जिससे कि जो भी यूवी रेज है ये CeO2 क्या कर ले, एब्सॉर्ब कर ले। तो ये क्रुक्स Glass है, क्रुक्स Glass में C, CeO2, CeO2, cerium oxide की मात्रा होती है, इसलिए इसको हम कहते हैं क्रुक्स Glass. नेक्स्ट टाइप का जो Glass है वो है फोटोक्रोमेटिक Glass. फोटोक्रोमेटिक Glass, जैसे आपको नाम से ही पता लग रहा है, आपने फोटोक्रोमेटिक लेंस बनाए होंगे अपने चश्मे के कभी, तो इसकी क्या इंपॉर्टेंस होती है, इसकी क्या प्रॉपर्टी होती है, it turns black in sharp shining light. तो इस शार्प लाइट में क्या हो जाता है, ब्लैक हो जाता है, और ये ब्लैक होने की वजह है एक important compound that is AgI। तो इसमें सिल्वर आयोडाइड होता है जो कि मेन कंपोनेंट होता है फॉर ब्लैकनिंग ऑफ Glass. ये किसमें यूज होगा, सिंपल सा किसमें यूज होगा, आई लेंसेज एंड गॉगल्स में इसका यूज है। तो फोटोक्रोमेटिक लाइट किसकी वजह से होगी, फोटोक्रोमेटिक लेंस AgI का प्रेजेंस होने की वजह से ये क्या होंगे, इसको हम कहते हैं फोटोक्रोमेटिक Glass. नेक्स्ट कैटेगरी है क्वार्ट्ज Glass. क्वार्ट्ज Glass को हम फ्यूज्ड सिलिका Glass भी कहते हैं। क्वार्ट्ज Glass भी एक बहुत इंपॉर्टेंट कैटेगरी है ग्लास वेयर्स की, क्योंकि ये भी क्या होती है, हीट रेजिस्टेंस होती है, जैसे बोरोसिलिकेट्स होते हैं ऐसे ही क्वार्ट्ज होती है और फाइन क्वालिटी है। तो ऑब्टेन्ड बाय, बट ये कैसे मिलती है, ऑब्टेन्ड बाय मेल्टिंग सिलिका, तो इसका नाम है फ्यूज्ड सिलिका Glass. तो जो सिलिका है उसको मेल्ट की है। Very low coefficient of expansion, इसका जो कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन है वो भी बहुत कम है, ठीक है। और ये कितना टेम्परेचर बियर कर सकता है, अप टू थाउजेंड डिग्री सेंटीग्रेड। तो ये थाउजेंड डिग्री सेंटीग्रेड तक जो टेम्परेचर है उसको बियर कर सकता है, इसलिए ये एक बहुत अच्छा एपरेटस है जो कि, जो मटेरियल है जो कि हाई टेम्परेचर पर भी यूज कर सकते हैं अप टू वन थाउजेंड degree centigrade. जो इसकी एक ओपालसेंट जो फॉर्म है वो है विट्रियोसेल। विट्रियोसेल्स एक्चुअली किसमें काम आते हैं, क्रूसिबल बनाने में। तो क्वार्ट्स जो है क्योंकि 1000 डिग्री सेंटीग्रेड तक के टेम्परेचर को रेजिस्ट करता है, इसलिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट मटेरियल है फॉर फॉर्मेशन ऑफ क्रूसिबल्स। आपने नाम सुना है अगर सिंटर्ड Glass क्रूसिबल्स, तो ये क्रूसिबल बनाने के काम आता है क्योंकि यहाँ पर ये बहुत हीट रेजिस्टेंट मटेरियल है। लास्ट जो कैटेगरी Glass की हम दे रहे हैं वो है सेफ्टी ग्लासेस। और सेफ्टी ग्लासेस नाम इनका है क्योंकि ये सेफ्टी पर्पज से यूज किए जाएँगे और ये अनब्रेकेबल Glass हैं, आसानी से टूटते नहीं है, इसलिए हम क्या कहते हैं इनको सेफ्टी ग्लासेस। कैसे जनरली ये बनते हैं कि ये Glass की एक शीट है, ये दूसरी Glass की लेयर है, बीच में क्या करेंगे प्लास्टिक की लेयर लगा देंगे, ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक की शीट होगी और एडहेसिव के थ्रू इसको जोड़ देंगे। तो अब ये क्या होगा, इसको क्या हो जाएगी, मजबूती आ जाएगी। अब इसमें ट्रांसपेरेंट होगा और इसमें मजबूती होगी क्योंकि इसके बीच में क्या है, एक प्लास्टिक की लेयर है। तो it is used to make wind crews of aeroplanes, trains, automobiles etcetera. तो ये इसमें यूजफुल है क्योंकि ये क्या होता है, अनब्रेकेबल होते हैं। तो अनब्रेकेबल होने की वजह से ये अनब्रेकेबल कैसे होगा, क्योंकि इसमें एक प्लास्टिक की लेयर भी है बीच में। So this becomes unbreakable and they have their uses in screws. Okay, तो यहाँ पर इनका यूज है सेफ्टी ग्लासेस का। अगर हम इसको कंक्लूड करें इस लेक्चर को, तो हमने देखा इसमें हमने ग्लासेस के बारे में पढ़ा, आ, क्या होते हैं Glass और उनके raw materials. Raw materials various हैं, बट जो कंपलसरी रॉ मटेरियल है वो है silica, alkaline earth metals, alkaline earth metals and heavy metal compounds, and other compounds may be, uh, bore, uh, that, uh, flux and alumina may be coloring material, may be oxidizing agent, may be, uh, and scrap glass is the necessary part of, uh, manufacturing of glass. Scrap glass यानी पुराने टूटे हुए टुकड़े, वो इंपॉर्टेंट पार्ट है जो कि Glass के प्रिपरेशन में यूज होते हैं।
ना अगर हम Glass के प्रिपरेशन के स्टेप्स देखें तो फ्यूजन है, शेपिंग है, एनीलिंग है एंड फिनिशिंग है। फ्यूजन क्या है? फ्यूजन में हम क्या करेंगे, जो रॉ मटेरियल्स है उनको मिक्स करने के बाद उसको हीट करेंगे फर्नेस में, और हीट करने के बाद we will get a clear mass. Clear mass में अगर हमें कलर्ड बनाना है तो वहाँ पर हम क्या मिला सकते हैं, उसमें कोई कलर मिला सकते हैं। उसके बाद हमें जिस शेप में उसको लाना है उस शेप में उसको मोल्ड कर देंगे। Then उसकी एनीलिंग प्रोसेस होगी, बड़ी इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, that is cooling process, slow cooling process, जिससे कि हमें एक अन, जो, जो अनस्ट्रेस्ड मटेरियल है वो मिले। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसकी फिनिशिंग करेंगे। फिनिशिंग पॉलिशिंग के थ्रू कर सकते हैं, ग्राइंडिंग के थ्रू कर सकते हैं, कटिंग के थ्रू कर सकते हैं। Then हमने पढ़े types of glasses. Types of glasses हमने टेन टाइप के ग्लासेस पढ़े। इसमें हमने पढ़ा soda lime glass. Soda lime glass simple ordinary glass है, जहाँ पर आपने देखा कि जो सिंपल फॉर्मूला था वो N A two O C A O S six S I O two था। दूसरा हमने पढ़ा कि पोटास Glass, पोटास Glass में N A two C O three की जगह पर हमने क्या यूज किया, के टू सी ओ थ्री। तीसरे तरीके का जो Glass हमने पढ़ा वो पढ़ा फ्लिंट Glass, और फ्लिंट Glass को हम पोटाश लेड Glass भी कहते हैं। पोटाश लेड Glass का मतलब है कि उसमें लेड भी है, ठीक है। तो अगर उसमें लेड है तो उस वो जो है वो ट्रांसपेरेंट होता है, तो वो क्योंकि उसका रिफ्लेक्टिव इंडेक्स हाई होता है, इसलिए ये जो लेंसेज है माइक्रोस्कोप के प्रिज्म, प्रिज्म बनाने के काम आ सकता है, कैमरा, कैमरा के लेंसेज बनाने के ये काम आता है। फोर्थ टाइप के जो Glass हमने पढ़े वो पढ़े क्राउन ग्लासेस, और क्राउन ग्लासेस जनरली वहाँ पर क्या होता है, सिलिका को पी टू ओ फाइव से रिप्लेस कर देते हैं, तो ये आई ग्लासेस बनाने के काम आता है। फिर पाँचवें तरीके का जो हमने Glass पढ़ा वो पायरेक्स Glass पढ़ा, इसको बोरोसिलिकेट Glass भी कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये Glass का, क्योंकि ये जो है वो लेबोरेटरी वेयर्स बनाने के काम आता है। यहाँ पर मेन जो इसके कंस्टिट्यूएंट है वो है बोरोन, बोरोसिलिकेट इसका नाम है। तो इसका जो मेन जो कंस्टिट्यूएंट है वो क्या है, बोरोन और एल्यूमिनियम ऑक्साइड्स। तो ये लेबोरेटरी Glass वेयर्स बनाने के काम आता है, जो कि टेम्परेचर रेजिस्टेंट होते हैं, हाई टेम्परेचर रेजिस्ट करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कैटेगरी जो हमने पढ़ी वो पढ़ी जेना Glass. जेना Glass जो होते हैं वहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट एक Glass की कैटेगरी है, जहाँ पर क्या बेरियम और जिंक के ऑक्साइड यूज किए जाते हैं, partial replacement of silica with zinc and barium oxide. तो ये जो है वो केमिकल कंटेनर्स बनाने के इक्विपमेंट्स में ये यूज किया जाता है जेना Glass. फिर क्रुक्स Glass, Glass अगर देखेंगे तो ये आपको मैंने इंपॉर्टेंट एक इसमें बात बताई थी कि इसमें सीईओ टू होता है, सीरियम का ऑक्साइड। तो सीरियम का ऑक्साइड होने से इसकी इंपॉर्टेंस इसलिए बढ़ती है क्योंकि ये फिर यूवी को एब्जॉर्ब करता है, क्योंकि सीईओ टू क्या करता है, यूरिया को एब्जॉर्ब करता है, तो इसलिए ये ग्लासेस एंड लेंसेज बनाने के काम आता है। फिर फोटोक्रोमेटिक Glass, ये तो आप जानते हैं फोटोक्रोमेटिक Glass जो कि शाइन लाइट पर, शाइन लाइट पर जो है वो क्या हो जाता है, ब्लैक हो जाता है। तो ये भी लेंसेज बनाने के काम आता है। क्वार्ट्ज Glass बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्वार्ट्ज Glass जो है वो उसका क्या है कि वो बहुत हाई टेम्परेचर को रेजिस्ट करता है, तो जनरली क्रूसिबल बनाने के काम आता है। क्वार्ट्ज Glass क्रूसिबल बनाने के काम आता है। फिर सेफ्टी ग्लासेस जो हैं वो बहुत स्पेशल टाइप का Glass है क्योंकि यहाँ पर Glass के बीच में प्लास्टिक मटेरियल को एडहेसिव मटेरियल की हेल्प से फिक्स किया जाता है, इसलिए ये सेफ्टी Glass कहलाता है। और ये जो है वो अनब्रेकेबल Glass भी है, तो इसलिए जो है ये सेफ्टी पर्पज से एरोप्लेन्स में, ट्रेन्स में, इनमें ये यूज किया जाता है। So this is all about glasses, क्योंकि ये ग्लासेस जो है बहुत इंडस्ट्रियली इंपॉर्टेंट कंपाउंड है, तो we should know about these general industrial compounds. तो ये आपने इसमें Glass की मैन्युफैक्चरिंग, उसका जनरल Composition और उसकी क्या Types होती हैं उसके बारे में हमने इसमें जानकारी दी इस लेक्चर में। So thank you very much.